अलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आज आपको माया नगरी मुंबई के ऐसे इलाके में घुमाने लेकर जाएंगे जिसको दुनिया कमाथी पूरा के नाम से जानती है सबसे पहले आपको रेकमेंट करना चाहेंगे आप किसी ऐसी जगह पर बैट जाएए जहां आप असहज महसूस ना करें और हो सके तो हेड़फोन का इस्तेमाल जरूर कीजिए क्योंकि हो सकता है आपके आसपास लोग आपकी तरफ देखने लगें इससे पहले हमने जीबी रोड और कोलकाथा के सोना गाची की गलियों से आपको रूबरू करवाया है जहां बड़े स्तर पर जिस्म बेचे जाते हैं वो मुवी इसी इलाके में रह रही एक सेक्स वरकर एक्टिविस्ट पर बनाई गई है सबसे पहले आपको बता दें कमाठी पुरा भारत के सबसे बड़े रेड लाइट एरियाज में से एक है फरोशी का धंदा चलता है यहां के इलाकों में आपको पतली पतली गलिया नज़र आएंगी जिसमें सडक पर इन्वाइट करती ओरतें और पुलिस की गाडियां भी नज़र आती हैं जो किसी भी तरह की डिस्रप्शन को कंट्रोल करने के लिए तैनात की जाती है हमने पहले भी बताया था कि रेड लाइट एरिया के इलाके में नॉर्मल इलाकों के मुकाबले ज़्यादा क्राइम रेट होता है यहां इसी क्राइम रेट को कंट्रोल करने के लिए 2400 घंटे पुलिस की गाडियां तैनात रहती हैं लेकिन इसी पुलिस की मौझूदगी में आपको रंग बिरंगे अट्रैक्टिव कपडों में मेक अप किये आपको महिलाए नजर आएंगी जो हर समय कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने के लिए यहां खड़ी रहती हैं कुछ चीज़ें आप कमाठी के बारे में नहीं जानते होंगे जो काफे इंड्रस्टिंग है मुंबई की कुछ फेमस बिल्डिंग्स जैसे बीएमसे बिल्डिंग, मुंबई का सीमेस्टी रेलवे स्टेशन और राजाबाई क्लोग टावर इन ही कमाठी वरकर्स के द्वारा बनाए गए थे लेकिन इनको कंस्ट्रक्शन में काम मिलना बंध हुआ तबसे ही इन्होंने इस धंडे में कदम रखने शुरू कर दिये 1990 के दशक में पुलीस ने काफी रेड करना शुरू कर दिया तकि यहां होने वाली क्रिमिनल अक्टिविटीज को रोकने और लोकैलिटी के बेटरमेंट के लिए कुछ कदम उठाए जा सकें उस समय तक यह धंडा भारत में इलीगल भी हुआ करता था तब इस जगह को लाल बाजार के नाम से जाना जाता था इस इलाके में एक गली को सेफ माना जाता है जिसे करसेट जी सुकला जी रोड के नाम से जाना जाता है क्योंकि इस जगह पर ज़्यादा तर येरोपियन महिलाएं काम करती है जो ज़्यादा क्रिमिनल एक्टिविटीज में या फिर लोकल्स के साथ इंवॉल्ब नहीं होना चाहती बाकी का इलाका बड़ा ही कंजस्टिड और गंदगी से भरा है जहां लड़कियां खड़ी होकर कस्टमर्स का इंतजार करती है अब सेकड़ों साल पुराने इस इलाके को रेडवलप करने की कोशिश की जा रही है अगर पसंद आया तो उसे लाइक ज़रूर कीजिए ऐसे वीडियो चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन ज़रूर प्लेस करें थैंक्स फर वाचिंग, स्टे तुने विद एक्स्टोर वायर्स